नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज हम एक बार पुनः हाजिर हुए हैं। ये अपनी लाइव क्लास नंबर चार है, कक्षा 11 NCERT का ये चौथी अध्याय है, चौथी यूनिट है, जिसका नाम है संस्कृति एवं समाजीकरण। तो आज हम इन दो जो बेसिक हमारी अवधारणाएं हैं, संस्कृति एवं समाजीकरण, दोनों एक दूसरे से गहरे रूप से जुड़ी हुई है और समाज के निर्माण में इनका सबसे महत्वपूर्ण रोल है। तो आज हम इनके अर्थ, परिभाषा और प्रकार के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। NCERT किसी भी एग्जाम का बेस होता है। आप कोई भी एग्जाम दें, उस सब का बेस है वो NCERT कक्षा 11 और 12 है। तो बार बार मेरे पास ये कॉल आते हैं या बताते हैं कि सर एन बीपीएससी के लिए, पीजीटी के लिए या नेट के लिए बताइए, तो ये सबके लिए महत्वपूर्ण है। ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं है, चाहे वो कक्षा 11 का हो, चाहे 12 का हो, बीए का हो, एमए का हो, नेट का हो, सेट का हो, पीजीटी का हो, Assistant Professor का हो, यहां से पूछा ही पूछा जाएगा। और मैं उन बिंदुओं को लेकर आया हूं जो महत्वपूर्ण है, जहां से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये हमारा चौथा अध्याय है संस्कृति एवं समाजीकरण। तो इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। पहले संस्कृति को जान लेते हैं, फिर उसके बाद में समाजीकरण को जानने का प्रयास करेंगे। लैंग्वेज NCERT की टफ है, मैंने उसको सरल लैंग्वेज में प्रस्तुत किया है, बाकी कोई चेंजिंग नहीं है, बाकी कोई चेंजिंग नहीं है। जिसे कहते हैं ना, संविधान के मूल ढांचे से खिलवाड़ नहीं किया जा सकता, इसी प्रकार से NCERT के जो मूल कंटेंट है वो मैंने रखा है, बस थोड़ा सा लैंग्वेज को इजी करने का प्रयास किया है ताकि आसानी से समझ में आ सके। तो पहले हम बात करते हैं संस्कृति के बारे में, culture के बारे में। संस्कृति के बारे में हम दिन रात प्रयोग करते रहते हैं कि देखो जी हमारी संस्कृति तो बहुत अच्छी है, उनकी संस्कृति बुरी है, हमारी संस्कृति में तो ऐसा नहीं होता है, आपके ऐसा होता होगा। ये शब्दावली हम दिन रात प्रयोग में करते हैं, हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं होता है, उनके वहां देखो इस प्रकार से होता है। तो ये सब कहीं ना कहीं संस्कृति को दर्शाते हैं। किसको दर्शाते हैं? संस्कृति को दर्शाते हैं। तो इसमें कलात्मक अभिव्यक्ति की हम बात कर रहे होते हैं। जब बोल रहे थे ना कि हमारे ऐसा होता है, उनके ऐसे नहीं होता है, हमारे तो विवाह की ऐसी परंपरा है, उनके नहीं है, हमारे तो तलाक नहीं होते हैं, उनके तलाक हो जाते हैं, हम तो शाकाहारी हैं, वो मांसाहारी हैं, ये सब कहीं ना कहीं बातें संस्कृति से जुड़ी हुई है। तो संस्कृति के अंदर हम इनसे तात्पर्य समझते हैं कि रीति रिवाज होते हैं, हमारे रीति रिवाज ऐसे हैं, आपके वैसे हैं। धार्मिक क्रियाकलाप, हम तो ऐसे पूजा करते हैं, आप वैसे पूजा करते हो, हमारी वेशभूषा ऐसा है। लगभग लगभग हम इन्हीं बातों को लेकर एक दूसरे को उलाहना देते हैं। लेकिन samajshastra में इन सब के साथ में संस्कृति का विस्तृत प्रयोग किया जाता है और ये कहें कि संस्कृति एक जीवन शैली है, संस्कृति एक जीवन शैली है, तो ज्यादा अतिशयोक्ति नहीं होगी। जन्म से लेकर मृत्यु और यहां तक कि जन्म से पहले जब कुछ संस्कार होते हैं, गर्भावस्था, गर्भधारण संस्कार होता है, और मृत्यु के बाद जब अंत्येष्टि होती है तब संस्कृति कार्य करती है। तो ये जीवन शैली को दर्शाती है संस्कृति, और कहीं ना कहीं ये प्राकृतिक परिवेश से प्रभावित होती है। संस्कृति किससे प्रभावित होती है? प्राकृतिक परिवेश से प्रभावित होती है। तो इस प्रकार से संस्कृति में हम जो हमारे व्यवहार है, हमारा खान पान है, हमारा रहन सहन है, हमारी कलात्मक अभिव्यक्ति है, चाहे वो स्थापत्य कला है या फिर हमारा पहनावा है, तो ये सब शामिल किए जाते हैं। तो संस्कृति को समझना बहुत ही आवश्यक है। अगर हम किसी नए समाज में जाते हैं, ऐसी सोसाइटी में जाते हैं जहां की संस्कृति का हमें नॉलेज नहीं है, तो बड़ी दिक्कत आती है, हमें वहां की संस्कृति को सीखना पड़ता है। एग्जाम्पल के तौर पे कोई गांव का व्यक्ति शहर में जाता है तो उसने कभी सिर्फ टूथपेस्ट ही देखा है, और वहां पे अगर कोई फेस वॉश होगा तो वो उसको फेस वॉश नहीं समझेगा, वो टूथपेस्ट होगा। और हमारे साथ भी ऐसा दिन रात होता है कि हम कहीं रेस्टोरेंट पे जाते हैं या कहीं और जाते हैं तो हम देखते हैं कि लोग किस प्रकार से खाना खा रहे हैं और हम उनको फिर सीखते हैं, फिर अपना काम शुरू करते हैं। तो संस्कृति को समझना बहुत महत्वपूर्ण है। तो पहले हम बात करें संस्कृति की परिभाषा को लेकर। यहाँ पे मैं जो परिभाषा लेके आता हूं वो परंपरागत परिभाषा नहीं है, वो परंपरागत परिभाषा नहीं है। हाँ, एक परंपरागत परिभाषा है, वो है टाइलर की। अगर संस्कृति की कोई सबसे सर्वमान्य परिभाषा मानी जाती है तो वो एडवर्ड टाइलर की मानी जाती है। टाइलर एक मानव शास्त्री है और इन्होंने अपनी पुस्तक प्रिमिटिव culture, आदिम संस्कृति 1871 के अंदर ये परिभाषा दी है कि संस्कृति या सभ्यता, हम इस पे भी आएंगे कि संस्कृति और सभ्यता क्या क्या है, क्या दोनों एक है या दोनों अलग अलग है, संस्कृति और सभ्यता। तो संस्कृति अपने व्यापक नरजातीय अर्थ में जटिल, क्या है, जटिल है, समग्र है यानी संपूर्ण है, जिसमें ज्ञान, कला, विश्वास, कानून, रीति रिवाज, परंपरा ये सब शामिल है। और साथ में हम किसी सामाजिक व्यवस्था के सदस्य हैं तो हमारी जो क्षमताएं हैं और हमारी आदतें हैं वो सब किसमें शामिल है, संस्कृति में शामिल है। ऐसा किसने कहा है? ऐसा टाइलर ने कहा है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है संस्कृति की परिभाषा। इनके अलावा अमेरिकी मानव शास्त्री हैं दो, एक अल्फ्रेड क्रोबर और क्ल्यूखोन। इन्होंने संस्कृति का अध्ययन किया तो दुनिया के अंदर इन्होंने कुल 108 परिभाषाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया। कितनी परिभाषाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया? 108 परिभाषाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया और एक पुस्तक लिखी इन्होंने, culture a critical review of concept and deficiency, यानी इनकी जो डेफिनेशन है, जो परिभाषाएं हैं, उनका तुलनात्मक अध्ययन, और कहा कि जीवन का ढंग या हमारा जो भी व्यवहार होता है वो सब संस्कृति में शामिल होता है। सभी परिभाषाओं में ये कॉमन चीज थी। तो ये दो परिभाषाएं होगी। इसके बाद में अगर हम बात करें तो एक प्रकार्यात्मक स्कूल है, संप्रदाय है, उसके संस्थापक हैं पोलैंड के निवासी मेलोवंस्की। तो ये नाम तो आपने बहुत सुना होगा। मेलोवंस्की ने 1931 में कहा कि संस्कृति में उत्तराधिकार में प्राप्त कलाकृतियां, उत्तराधिकार में प्राप्त कलाकृतियां, वस्तुएं, तकनीकी प्रक्रिया, तकनीकी प्रक्रिया से यानी जो हम जिस तरीके से काम करते हैं, विचार, आदतें और मूल्य शामिल है। तो ये परिभाषा किनकी है? ये मेलोवंस्की की है। ये परिभाषा NCERT में दी गई है, मैंने वहीं से उठाई है। क्लिफोर्ड गिर्ट्ज ने क्या कहा? इनकी पुस्तक है द इंटरप्रेशन ऑफ culture 1973 के अंदर में कहा कि मानव एक सामाजिक प्राणी है। क्या है? मनुष्य एक प्राणी है जो अपने ही बुने हुए महत्वाकांक्षा के जाल में फंसा हुआ है, और इस जाल को गिर्ट्ज क्या कहते हैं? संस्कृति कहते हैं, culture कहते हैं। तो ये महत्वपूर्ण है, ये थोड़ी सी संस्कृति की आध्यात्मिक परिभाषा है। तो ये संस्कृति का जाल ही है, हम फंसे हुए हैं।
लेस्ली वाइट ने क्या कहा कि संस्कृति है वो वस्तुनिष्ठ वास्तविकता है। क्या है? वस्तुनिष्ठ वास्तविकता है। और इन्होंने तुलनात्मक रूप से अध्ययन किया है कि जैसे कि गंगा और यमुना दोनों नदी है, लेकिन गंगा को हम पवित्र मानते हैं। नारियल भी खाने की वस्तु है और एक सेव भी खाने की वस्तु है, लेकिन नारियल को हम पवित्र मानते हैं। इस प्रकार से ये क्या करते हैं, तुलनात्मक महत्व बताते हैं, जो क्या है, वस्तुनिष्ठ वास्तविकता है। ये हमारी वास्तविकता है कि हम गंगा को पवित्र मानते हैं, नारियल को पवित्र मानते हैं, अगरबत्ती को पवित्र मानते हैं, पीपल को और खेजड़ी को पवित्र मानते हैं, लेकिन कोई और पेड़ है उसको इतना पवित्र नहीं मानते हैं। तो इन्होंने मनुष्य की पांच विशेषताएं बताई। लेस्ली, लेस्टी नहीं है, सॉरी, लेस्ली वाइट ने मनुष्य की पांच विशेषताएं बताई और कहा कि इन पांच विशेषताओं के कारण, इन पांच विशेषताओं के कारण ही मनुष्य है वो संस्कृति का निर्माण कर पाया। मनुष्य और पशुओं में क्या अंतर है, किस बात का अंतर है? कुछ पशु ऐसे भी हैं, कुछ पक्षी ऐसे भी हैं जिनमें समाज पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जिनमें समाज पाया जाता है, लेकिन उनमें संस्कृति नहीं होती है। तो मनुष्य को पशुओं से अलग करने वाली जो अवधारणा है वो कौन सी है? कौन सी है? संस्कृति है। तो उन्होंने कहा कि ये पांच विशेषताएं हैं मनुष्य की जो उसे पशुओं से अलग करती है, जैसे कि सीधे खड़े होने की क्षमता, नंबर दो स्वतंत्रता पूर्वक कहीं भी घुमाए जाने वाले हाथ, तो सीधे खड़े होना, फिर हाथ, फिर तीक्ष्ण एवं केंद्रित बुद्धि, मेधावी मस्तिष्क और प्रतीकों के निर्माण की क्षमता, प्रतीकों के निर्माण की क्षमता। इन पांच विशेषताओं के कारण मनुष्य संस्कृति का निर्माण कर पाया। और ये मनुष्य में ही विशेषताएं हैं, पशुओं में नहीं है। तो ये संस्कृति की बात होगी। अब है संस्कृति की विशेषताएं। संस्कृति की क्या विशेषताएं होगी? हमारे जो रीति रिवाज हैं, जैसे कि सुबह उठते ही पूजा पाठ करना है, टू ब्रश करना है, खाना कैसे खाना है, सबके साथ खाना है, अकेले में खाना है। मैं कई बार एग्जाम्पल देता हूं कि खाने में पहले मीठा खाना है या कुछ और खाना है, ये सब मांसाहारी है या शाकाहारी है, ये सब के सब क्या है? संस्कृति है। और ये सब हम कहां से सीखते हैं?
हम अपने परिवार से, हमारे समाज से सीखते हैं। तो संस्कृति क्या है? सीखी जाती है। संस्कृति सीखी जाती है। अगर कोई हमें नहीं सिखाएगा तो हम संस्कृति नहीं सीखेंगे। इसका एग्जाम्पल भी आगे आएगा कि पश्चिम बंगाल के अंदर मिदनापुर एक जिला है, वहां पे दो लड़कियां मिलती है जिसको हम बोल देते हैं, <clears throat> एक आपने कार्टून देखा होगा मोगली, उसका क्या नाम है? मोगली। तो मोगली क्या होता है? वो पशुओं की तरह ही रहता है, यानी वो उसका समाजीकरण या उसने संस्कृति नहीं सीखी। तो संस्कृति सीखी जाती है, सिखाई जाती है। संस्कृति पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होती है। हमने ये जो रीति रिवाज, परंपराएं, संस्कृति है, अपने बाप दादा से सीखी है और हम आगे इसको अपने बच्चों को ट्रांसफर करेंगे, स्थानांतरित करेंगे। तीसरी इसकी विशेषता है कि संस्कृति अपने आप में संपूर्ण होती है। संस्कृति अपने आप में संपूर्ण होती है, कहीं भी इसमें विरोधाभास नहीं होता है। ये जन्म से लेकर मृत्यु तक सभी आवश्यकताओं की पूर्ति बगैर विरोधाभास करते हैं, बशर्ते हम संस्कृति को माने। अब संस्कृति के कुछ तत्वों को तो हम ग्रहण कर लेते हैं, स्वीकार करते हैं, अगर कुछ का विरोध करते हैं तब विरोधाभास आता है, अन्यथा नहीं आएगा। संस्कृति है वो भौतिक पर्यावरण द्वारा, भौतिक पर्यावरण द्वारा प्रभावित होती है। संस्कृति पर जो प्रभाव है ना, हमारे कपड़े, हमारा खान पान, हमारा रहना सहना, सब भौतिक पर्यावरण जो भूगोल है, जो इन्वायरमेंट है, उसके कारण निर्धारित होता है। ब्रिटेन के अंदर क्या होता है, टाई पहनी जाती है, जींस पहनी जाती है, अंडर सेटिंग की जाती है। क्यों सेटिंग की जाती है? क्यों? क्योंकि वहां पे सर्दी बहुत है। और अपने यहां कुर्ता पायजामा धोती पहनी जाती है, क्यों? क्योंकि यहां गर्मी बहुत है। तो ये प्रभाव पड़ता है। जो पर्वतीय क्षेत्र वहां पे लोग एक दूसरे का बहुत ज्यादा सहयोग करते हैं, लेकिन नगरों में लोग सहयोग नहीं करते हैं, क्योंकि वहां का इन्वायरमेंट कुछ ऐसा है कि अगर किसी को कुछ आवश्यकता पड़ गई तो बहुत दूर दूर तक घर है, कोई दूसरा नहीं आएगा, पड़ोसी आएगा, इसलिए वो एक दूसरे का सहयोग करते हैं। नगर वालों को पता है कि हमें अगर आटा खत्म हो गया तो पड़ोसी के यहाँ नहीं जाना पड़ेगा, हमें दुकान से जाके हम ले आएंगे, हमें कोई भी जरूरत पड़ेगी तो हम अपने आप चले जाएंगे। तो इस वजह से वो इन्वायरमेंट कुछ ऐसा हो गया।
तो इससे क्या होता है, प्रभावित होती है संस्कृति, भौतिक पर्यावरण से प्रभावित हुए बगैर नहीं हो सकती, परिवर्तनशील है। जब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हम स्थानांतरित करते हैं तो संस्कृति में कुछ ना कुछ परिवर्तन आ जाते हैं। संस्कृति पहले थी वैसी अब नहीं है, और अब है वैसी आगे नहीं होगी। अब यहां मैं दो बात बताने जा रहा हूं जो कि महत्वपूर्ण है और इनसे बहुत सारे क्वेश्चन है वो बनते हैं। पहला है संस्कृति सापेक्षवाद। संस्कृति सापेक्षवाद का मतलब होता है कि एक संस्कृति होती है ना, उसको दूसरी संस्कृति के साथ तुलना नहीं करनी चाहिए। संस्कृति को उसी के संदर्भ में समझना चाहिए, उसी के संदर्भ में समझना चाहिए। अब मैंने एग्जांपल दिया ना कि वहां पे पश्चिम देश में टाई और कोट और जूते और सब कुछ, क्योंकि वहां सर्दी ज्यादा है। हम उसको अगर पुराने लोग हैं वो कहेंगे क्या ये पूरे बंद कर रखा है, ये तो ऐसा हमारे राजस्थान में कहा होता है, कभी ऐसे अंदर कर लेते ना शर्ट तो बोलते हैं कि क्यों तांगड़ पट्टिया, जो ऊंट के बांधते हैं ना तांगड़ पट्टी, वैसे बोलते हैं कि ये बेल्ट क्यों बांध रखा है, क्यों कस के है, आराम से खुले कपड़े पहन। तो वो क्या है कि हमें तुलना नहीं करनी होती है, संस्कृति को उसी के संदर्भ में समझना क्या कहलाता है, संस्कृति सापेक्षवाद कहलाता है। एग्जाम्पल के तौर पे 2004 के अंदर सुनामी आई थी दक्षिण राजस्थान, दक्षिण भारत के अंदर, दक्षिण भारत के अंदर 2004 के अंदर भयंकर सुनामी आई थी, पूरे एशिया को उन्होंने प्रभावित किया था। Good evening all of you, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। मैं कमेंट देख पा रहा हूं कि पीडीएफ Telegram पे दीजिए या कुछ और क्वेश्चन है, मैं उन सब पे हम इस क्लास के लास्ट में चर्चा करेंगे। तो सुनामी आई थी तब क्या है कि बहुत ज्यादा तबाही मची थी, लेकिन जो द्वीप में रहने वाले जनजातीय थे वो इससे बचे हुए थे। क्यों बचे हुए थे? क्योंकि उनके पास परंपरागत ज्ञान था, उनके पास परंपरागत ज्ञान था और उन्होंने पहले ही आभास कर लिया कि कोई प्राकृतिक आपदा आएगी और वो उससे बच गए। और हमारे जो दक्षिण भारत के लोग या जापान के लोग वो क्या थे, वो टेक्निक पे डिपेंड थे कि टेक्निक हमें बताएगी, लेकिन वो तकनीक नहीं बता पाई। इसी प्रकार से 2008 के अंदर आर्थिक मंदी आई थी, भारत उस मंदी से प्रभावित नहीं हुआ क्योंकि यहाँ के लोगों की क्या थी, सेविंग की आदत है, लेकिन वहां के लोगों की सेविंग की आदत नहीं है। तो यानी अब हम कहें कि जनजातियां तो बहुत आदिम होती है, उनकी संस्कृति तो बहुत बेकार होती है, उनमें तो सभ्यता का विकास ही नहीं है, तो ये सब बेकार है। हमें इस प्रकार की तुलना नहीं करनी चाहिए। इसको बोलते हैं संस्कृति सापेक्षवाद। जब हम तुलना करते हैं तो उसे बोलते हैं नर जाति केंद्रवाद। तुलना करके अपनी संस्कृति को श्रेष्ठ मानने की भावना है वो क्या कहलाती है? नर जाति केंद्रवाद कहलाती है कि हमारी संस्कृति is the best, India is the best, Hindu is the best, Islam is the best. ये सब जो धारणा है वो नर जाति केंद्रवाद है, यानी अपनी संस्कृति को श्रेष्ठ मानना या उच्च मानना और दूसरे की संस्कृति को तुच्छ समझना या हीन समझना नर जाति केंद्रवाद कहलाता है, सव जाति केंद्रवाद कहलाता है। ऐसा तब होता है जब हम दूसरी जाति के संपर्क में आते हैं। अपने होंगे तो तुलना करेंगे नहीं। तुलना कब की जाती है? जब कोई बराबर का साथ हो तो उसे तुलना की जाती है। तो नर जाति केंद्रवाद अपने को श्रेष्ठ और दूसरे को हीन समझना कहलाती है। एग्जाम्पल के तौर पे मैकाले, भारत के अंदर शिक्षा पद्धति का जनक किसे माना जाता है? शिक्षा पद्धति का जनक किसे माना जाता है? टीबी मैकाले को माना जाता है। और उन्होंने कहा कि अंग्रेजी शिक्षा, अंग्रेजी संस्कृति श्रेष्ठ है, हमें भारत के लोगों को ये सिखानी है क्योंकि यहाँ की संस्कृति अच्छी नहीं है। तो ये किसको दर्शाती है? ये नर जाति केंद्रवाद को कहला दर्शाती है। और मैं कहता हूं कि जो भारत की संस्कृति रही है ये भी अपने आप में एक नर जाति केंद्रवादी हो जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं है, ये भी श्रेष्ठ है। लेकिन हम क्या कर रहे हैं? हम पर संस्कृति ग्रहण कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? पर संस्कृति ग्रहण। पर संस्कृति ग्रहण क्या होता है? दूसरे की संस्कृति को ग्रहण करना क्या कहलाता है? पर संस्कृति ग्रहण कहलाता है, दूसरे की संस्कृति को ग्रहण करना। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। एक होता है विश्व नागरिकवाद। विश्व नागरिकवाद यानी विश्व में जितनी भी संस्कृति है वो सब समान है, कोई अच्छी नहीं है, कोई बुरी नहीं है, कोई उच्च नहीं है, कोई निम्न नहीं है। अपने आप से ही कुछ करना है तो अपने आप में सुधार करो, किसी दूसरे के साथ अपने आप को या तो अच्छा मत मानो, ना अपने आप को हीन मानो। अब बात आती है संस्कृति के आयाम। संस्कृति के आयाम की बात करें तो यहां तीन आयाम की चर्चा की गई। संस्कृति के कितने आयाम बताए गए हैं, कितने पक्ष बताए गए हैं? तीन पक्ष बताए गए हैं। नंबर एक, संज्ञात्मक पक्ष। संज्ञा, संज्ञा क्या होता है? हिंदी में हम संज्ञा पढ़ते हैं ना, वहीं से संज्ञात्मक बना है। संज्ञा क्या होती है? संज्ञा से किसी चीज का बोध होता है।
मैंने कहा कुत्ता, बिल्ली, गाय, अब सबको आपको कुत्ते की याद आ गई। कुत्ता किस नस्ल का है? कुत्ता किसी एक विशेष नस्ल का है, बड़ा खूंखार है, बड़ा बड़ा उसका नस्ल का नाम लेते ही उसकी आपकी तस्वीर सामने आ जाएगी। तो किसी चीज का जब बोध होता है तो उसको क्या कहते हैं? संज्ञात्मक पक्ष कहते हैं। तो ये भी संस्कृति का संज्ञात्मक पक्ष में हमें किसी चीज का बोध होता है, जो भी हम देखते हैं, जो भी हम सुनते हैं, जो भी व्यवहार में लाते हैं, उन सब का बोध होता है और हम उसको अर्थ प्रदान करते हैं। बच्चे ऐसे ही तो करते हैं ना कि वो समझ विकसित करते हैं, उनको बोध होता है कि ये चीज ये है। ये एक प्रकार से मनोविज्ञान का विषय हो जाता है कि बच्चे को बोध किस प्रकार से होता है। कुत्ता है, वो कुत्ते में स्टार्टिंग में पशुओं में भेद नहीं करता है, फिर धीरे धीरे उसको भेद होना शुरू हो जाता है, फिर रंगों में भेद होना शुरू हो जाता है। तो हमारे द्वारा देखे या सुने गए व्यवहार में लाकर उसे अर्थ प्रदान करने की प्रक्रिया होती है और उससे हम जो सीखते हैं वो क्या है? संज्ञात्मक पक्ष है। ये भौतिक पक्ष होता है, उसको तो आसानी से समझा जा सकता है। भौतिक पक्ष को मैंने कहा ये पेन है, या मैंने कहा कि ये पानी की बोतल है। ये पानी की बोतल क्या है? भौतिक वस्तु है। क्या है? भौतिक वस्तु है। तो बोतल से तो आप समझ जाओगे, लेकिन मैं कोई ऐसी शब्दावली का प्रयोग करूंगा जो कि भौतिक नहीं है, जैसे कि ईर्ष्या, अलगाव, तो इनका थोड़ा अर्थ समझना मुश्किल होता है। और यही प्रॉब्लम है दुनिया के अंदर कि संस्कृति के जो संज्ञात्मक पक्ष है वो ज्यादातर क्या है? अलिखित है। क्या है? अलिखित है। वाल्टर ओंग, इनकी पुस्तक है ओरेलिटी एंड लिटरेसी, मौखिक एवं साक्षरता। तो इन्होंने कहा कि दुनिया की लगभग तीन हजार लैंग्वेज है, उनमें से केवल अठहत्तर के अंदर, अठहत्तर के अंदर क्या है? साहित्य उपलब्ध है, लिखित साक्ष्य उपलब्ध है। तो ये पुस्तक इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछी जा सकती है। आगे है दूसरा पक्ष इसका, मानकीय पक्ष, मानवीय पक्ष या अभौतिक पक्ष। अब यहां वीडियो रुक रुक के चल रहा है तो हो सकता है कि आपके नेटवर्क में स्लो हो, शायद अपने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहां सही है, आपके नेटवर्क में प्रॉब्लम हो सकती है। आप इसकी जो होते हैं ना अपने ये फ्रीक्वेंसी होती है उसको थोड़ा कम कर लीजिए, क्वालिटी को कम कर लीजिए, अच्छा चल पड़ेगा। तो अभौतिक, अभौतिक क्या होता है? अभौतिक होता है जिसे हम देख नहीं सकते, इसको बोलते हैं अमूर्त।
अमूर्त। अमूर्त किससे बना है? अमूर्त है वो मूर्ति से आप इसको समझ सकते हैं, मूर्ति से इसको समझ सकते हैं। आपने मूर्ति देखी है किसी देवता की, किसी देवी की या किसी की भी? तो दे हमने ईश्वर की मूर्ति देखी, हम उसकी मूर्ति को देख पा रहे हैं। उसके अंदर कौन है? भगवान है। मूर्ति के अंदर कौन है? भगवान है, अल्लाह है, वाहेगुरु है, जो भी है। क्या उसको देख सकते हैं? नहीं देख सकते ना। तो ये क्या होता है, जिसको हम देख सकते हैं वो तो क्या होता है? मूर्त होता है। वो क्या होता है? मूर्त होता है। और जिसको हम नहीं देख सकते वो क्या होता है? अमूर्त होता है। तो संस्कृति के ऐसे बहुत सारे अमूर्त पक्ष हैं, अभौतिक पक्ष हैं, मानवीय पक्ष हैं, जिनको हम देख नहीं सकते, जैसे कि जनरीतियां हैं, लोकाचार हैं, प्रथाएं हैं, रीति रिवाज हैं, परंपराएं हैं, परिपाटियां हैं, इनको हम नहीं देख सकते। कानून है, इनको हम नहीं देख सकते। ये अनौपचारिक है और ये कानून क्या है? औपचारिक है। तो ये भी संस्कृति का एक पार्ट है। और तीसरा इसका पक्ष है, तीसरा आयाम है भौतिक, यानी मूर्त। मूर्त तो संस्कृति के अंदर भौतिक तत्व भी होते हैं, जैसे कि औजार है, तकनीक है, रेडियो है, भवन है, यातायात के साधन हैं। हम अभौतिक चीजों को में भी भौतिक चीजों का प्रयोग करते हैं, जैसे चावल का प्रयोग करते हैं, अगरबत्ती का प्रयोग करते हैं, नारियल का प्रयोग करते हैं। तो वो सब क्या है? अभौतिक चीजें हैं। तो संस्कृति के तीन पक्ष हो गए, संज्ञात्मक, भौतिक और अभौतिक या मानवीय। आगे है संस्कृति के प्रकार। संस्कृति कितने प्रकार की होती है? तो संस्कृति को ओगबर्न ने ओगबर्न ने 1922 के अंदर अपनी पुस्तक सोशल चेंज, सोशल चेंज में संस्कृति के दो पार्ट बताए, जिसकी चर्चा मैंने अभी की। भौतिक संस्कृति जिसे मैकाइवर ने सभ्यता कहा, और अभौतिक संस्कृति जिसे हम संस्कृति के तौर पर देखते हैं। तो संस्कृति के मूर्त पक्ष को जिसे देखा जा सके उसे भौतिक संस्कृति कहते हैं, सभ्यता भी कहते हैं। और अभौतिक संस्कृति जिसको हम संस्कृति कहते हैं, रीति रिवाज, परंपराएं, विश्वास, ये सब क्या है? अभौतिक। और अभौतिक संस्कृति के लिए ही संस्कृति शब्द का प्रयोग किया जाता है और भौतिक संस्कृति के लिए सभ्यता शब्द का प्रयोग है वो किया जाता है। सिविलाइजेशन, सिविलाइजेशन बोलते हैं, इसलिए हम बोलते हैं कि कालीबंगा सभ्यता, कालीबंगा संस्कृति नहीं बोलते हैं, मोहनजोदड़ो सभ्यता, क्योंकि वहां पे केवल मूर्त साक्ष्य हम देख पाते हैं। दूसरी तरफ हम कहते हैं वैदिक संस्कृति, क्योंकि वहां हम अमूर्त चीजों को वहां से सीखते हैं।
अब एक है सांस्कृतिक पिछड़ापन। क्या है? सांस्कृतिक पिछड़ापन। तो भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति, दो प्रकार की संस्कृति होगी, भौतिक और अभौतिक। लेकिन जो भौतिक संस्कृति होती है उसमें परिवर्तन तीव्र गति से होता है। क्या होता है? तीव्र गति से होता है, वो आगे निकल जाती है अभौतिक संस्कृति की तुलना में। तो इस प्रकार से जब भौतिक संस्कृति अभौतिक संस्कृति की तुलना में भौतिक संस्कृति आगे निकल जाती है, उसमें तीव्र परिवर्तन होते हैं, तब उसे क्या कहते हैं? सांस्कृतिक पिछड़ापन कहते हैं। यानी भौतिक चीजें बदल चुकी है और हमारे रीति रिवाज परंपराएं नहीं बदलती है। एग्जाम्पल के तौर पे महिला है, पहनावा क्या है अपना, जो कपड़े पहनते हैं, भौतिक है या अभौतिक है? भौतिक है, हम इसको देख सकते हैं। पहनावा हमने पहन लिया, जींस पहन ली, ऊपर टॉप पहन लिया और चल गया। फिर क्या करते हैं, रीति रिवाज क्या है कि कोई भी अगर ससुर है या ज्येष्ठ है तो उससे क्या करते हैं, घूंघट करते हैं। तो हम जींस पहन रखी है और टी शर्ट पहन रखी है और फिर घूंघट निकालते हैं, बहुत लंबी मांग भरते हैं, चूड़ा पहनते हैं, तो वो फिर क्या होता है, एक अजीब सा लगता है। तो इसको क्या कहते हैं, इसे हम क्या कहेंगे, इसे सांस्कृतिक पिछड़ापन कहते हैं। और मैकाइवर ने इसे तकनीकी पिछड़ापन कहा है। क्या कहा है? तकनीकी पिछड़ापन। सांस्कृतिक परिवर्तन, तो संस्कृति के अंदर जो परिवर्तन होता है वो सांस्कृतिक परिवर्तन कहलाता है। अब चाहे वो आंतरिक कारणों से हो, चाहे बाह्य कारणों से हो, चाहे मानवीय कारणों से हो, चाहे प्राकृतिक कारणों से। भूकंप आता है तो भी बदल जाता है, बाढ़ आती है, कुछ भी होगा तो संस्कृति उससे प्रभावित होगी ही होगी। तो ये तो हमारी संस्कृति का पार्ट था। संस्कृति की डिटेल वीडियो में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। लगभग डेढ़ घंटे की क्लास है जिसमें संस्कृति के बारे में कंप्लीट बताया गया है। यहाँ केवल मैंने जितना NCERT में करवाया गया है उतना ही बताया है। ये मेरी जो पूरी की पूरी क्लास है वो NCERT बेस्ड है, डिटेल उससे ज़्यादा नहीं बताया है। जितना NCERT आपको बताना चाहती है उतना ही मैंने बताया है। दूसरा है samajikaran, इसकी भी आपको पूरी डिटेल, बहुत पूरी क्लास है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने की कोशिश करूंगा। तो जन्म के समय samajikaran क्या है? अब देखो एक करण, करण होता है ना, संस्कृतिकरण, समाजीकरण। करण का अर्थ होता है प्रक्रिया। किससे होता है? प्रक्रिया से होता है, यानी कोई प्रक्रिया चल रही है, पश्चिमीकरण, आधुनिकीकरण। तो samajikaran क्या है कि जब बच्चा जन्म लेता है तो उसमें और एक पशु में कोई अंतर नहीं होता है। बच्चा जब जन्म, जन्म लेता है तो वो क्या होता है? एक जैविक प्राणी होता है। क्या होता है? एक जैविक प्राणी होता है।
वो एक सामाजिक प्राणी नहीं होता है। अरस्तु ने कहा मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, लेकिन बच्चा जब जन्म लेता है तो वो एक जैविक प्राणी होता है, एक सामाजिक प्राणी नहीं होता है। उसको कुछ भी नहीं पता होता है, रीति रिवाज, परंपराएं, नियम, सब कुछ, कोई भी कुछ भी नहीं जानता है वो। वो हो सकता है किसी, अगर उसके सामने कोई चिंटी जा रही है ना जीवित, हो सकता है वो उसको खा ले। एक आग का गोला होता है, यानी जो भी हमारे होता है वो आग में हाथ डाल सकता है, क्योंकि उसके लिए कुछ भी जानकारी नहीं है। लेकिन धीरे धीरे हम देखते हैं कि बच्चा मम्मी पापा बोलने लगता है, वो गुड मॉर्निंग बोलने लगता है, वो हाय हेलो करने लगता है, वो फिर आदर संस्कार सीखने लगता है। जैसे जैसे बड़ा होता है वो सारे रीति रिवाज परंपराएं सीख लेता है, वो पूजा पाठ करना सीख जाता है, वो विद्यालय जाना सीख जाता है, वो सब में अंतर करना सीख जाता है। तो जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है वो अच्छे बुरे के बारे में जानना शुरू कर देता है कि ये अच्छा है, ये बुरा है, हमें ऐसा करना है, हमें ऐसा नहीं करना है, ये मेरा घर है, ये उनका घर है, हम इस जाति से हैं, वो उस जाति से, सब है। तो इस प्रकार से अच्छे बुरे के अंदर जब बोध होने लगता है तो उसे पता है, और ये सब समाज से ही सीखता है, परिवार ही उसको सिखाता है, पड़ोस उसको सिखाता है। अच्छा करता है तो उसको प्रशंसा मिलती है, वो काम करता है, और बुरा कुछ करता है तो उसको डांट पड़ती है, वो काम नहीं करता है। तो इस प्रकार से एक बच्चा जब जैविक प्राणी से सामाजिक प्राणी में विकसित होता है तो उसे क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, samajikaran कहते हैं। तो samajikaran को उस प्रक्रिया के रूप में हम परिभाषित कर सकते हैं जिसके द्वारा एक बच्चा जैविक प्राणी से एक सामाजिक प्राणी के रूप में विकसित होता है। ये परिभाषा किसने दी, नोट कर लेना, ये परिभाषा किसकी है, न्यूमेयर की है। किसकी है, न्यूमेयर की ये परिभाषा है। आगे है दूसरी परिभाषा है कि व्यक्ति द्वारा सामाजिक मूल्यों को सीखने की। अब वो बच्चा बड़ा होता है तो क्या सीखता है, सामाजिक मूल्यों को सीखता है और उनको आंतरिकृत करता है, अपने अंदर लेता है। तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, samajikaran कहते हैं। ये परिभाषा किसने दी, ये परिभाषा पार्सन्स ने दी है। तो इसको याद कर लेना, सामाजिक मूल्यों को सीखना और उनको आंतरिकृत करना samajikaran है। ये परिभाषा किनकी है, ये पार्सन्स की है। गिली ने कहा कि एक शिशु है, वो जब समाज का क्रियाशील सदस्य बन जाता है, एक क्रियाशील, निष्क्रिय नहीं रहता है, एक क्रियाशील सदस्य बन जाता है, तो वो प्रक्रिया samajikaran है। ऐसा किसने कहा, गिली ने कहा। तो मैंने यहाँ केवल तीन परिभाषाएं दी है, NCERT में ये परिभाषाएं नहीं दी हुई है, मैंने अपनी तरफ से ऐड की है कि हम कुछ स्टार्टिंग में थोड़ा सा अलग सीखें ताकि परीक्षा में अपने को बेनिफिट मिले।
ये जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। अब पूछा जाए कि Samajikaran की विशेषता क्या है, तो एक सीखने की प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलती है, जो जन्म से लेकर मृत्यु तक जारी रहती है। इससे आत्म का विकास होता है, स्व का विकास होता है। किसका विकास होता है? स्व। अंग्रेजी में क्या कहेंगे? सेल्फ का विकास होता है, सेल्फ। तो ये इसके सिद्धांत है, वो मैं यहाँ नहीं दिए हुए NCERT में, तो मैं यहाँ नहीं दे रहा हूँ। कुल्ले का सिद्धांत है, फ्रायड का सिद्धांत है, पियांजे का सिद्धांत है, ये सब सिद्धांत दिए हुए हैं। तो यहाँ एक कहानी है जिसकी चर्चा मैंने अभी की थी, पश्चिम बंगाल के अंदर। <clears throat> कहानी थोड़ी इंटरेस्टिंग है, इससे हम समाज की बहुत सारी अवधारणाओं को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। संस्कृत, पश्चिम बंगाल का एक जिला है मिदनापुर, जिले का नाम क्या है? मिदनापुर जिला है। वहां पर एक जंगल के अंदर एक भेड़िए की गुफा में, हो सकता है वो दो लड़कियां थी, उन दो लड़कियों को भेड़िया बचपन से उठा के ले गया होगा, बचपन से उठा के ले गया और उनका पालन पोषण उस भेड़िए ने किया। और ऐसा संभव है। संभव क्यों होता है कि हमारे घर में या किसी के घर में जब एक बिल्ली और कुत्ता होते हैं या कुछ पक्षी होते हैं तो वो एक दूसरे को खाते नहीं हैं। वैसे तो कुत्ता है बिल्ली को छोड़ेगा नहीं, लेकिन अगर किसी घर में एक ही घर में बचपन से ही कुत्ते और बिल्ली साथ साथ रहते हैं तो वो एक दूसरे को खाता नहीं है। वैसे हो सकता है जंगली जानवर क्या होते हैं, <clears throat> मनुष्य को खा जाएं, लेकिन अगर बचपन से वो साथ में है तो इस प्रकार के करेक्टर को क्या कहते हैं? मोगली कहते हैं। क्या कहते हैं? मोगली। जिसका परवरिश किसके साथ होती है? पशुओं के साथ होती है, तो उसको हम मोगली कहते हैं। तो इनको खाता नहीं है। तो वो जो लड़कियां दो मिली थी ना, उनका नाम था, 1920 में मिली थी ये गुफा के अंदर, दो बच्चियां थी, एक अमला और कमला। अमला और कमला उनके नाम थे, जहां तक मुझे याद आ रहा है। अमला और कमला, इन्होंने नाम नहीं दिए थे, मैंने अपनी तरफ से पढ़ा हुआ था तो शायद वही अमला और कमला है। तो वो भेड़िए की तरह ही चल रही थी, भेड़िए की तरह ही मुंह से ऐसे खाना खाती थी, भेड़िए की तरह ही गुर्राती थी, बोलती थी, क्योंकि कोई लैंग्वेज तो उन्होंने सीखी नहीं थी। और बाद में किसी लकड़हारे को वो जंगल में लकड़ी काटने गया तो उसको दिखाई दी, उसने गांव में आकर देखा, और गांव में एक एनजीओ के कुछ लोग थे, ये कहानी मैंने पूरी पढ़ी है, एनजीओ के कुछ लोग थे, वो वहां से गए और उन महिलाओं लड़कियों को वहां से निकाल के रखा और धीरे धीरे उनकी परवरिश की। जिसको इन्होंने दो महिलाओं को पाला था, एक दंपति ने उनको पाला था बाद में, उनकी कहानी मैंने पूरी की पूरी पढ़ी। ये लड़कियां हैं वो ज्यादा दिन तक जिंदा नहीं रह सकी थी, बाद में इनकी डेथ हो गई थी। लेकिन अब वो ना बोल सकती थी, कुछ भी नहीं कर सकती थी, सब किसकी तरह थी? बिल्कुल पशुओं की ही तरह ही, यानी उनका समाजीकरण नहीं हुआ था, उन्होंने कोई संस्कृति नहीं सीखी थी। अगर हम ऐसा ही करेंगे तो पशुओं की तरह ही होगा। तो संस्कृति और समाजीकरण से ही एक जैविक प्राणी है वो सामाजिक प्राणी के रूप में विकसित होता है। आगे है, अगर अभिकरण, समाजीकरण हम किन के जरिए, अभिकरण का मतलब होता है साधन, अभिकरण का मतलब क्या है? साधन, माध्यम। किन के जरिए हम समाजीकरण को सीखते हैं? अभिकरण या संस्थाएं होती है। तो सीखने में सबसे बड़ा रोल किसका होता है? परिवार का होता है। किसका होता है? परिवार का होता है। आप अपने घर में कोई आस पड़ोस बच्चा होगा, मैंने एक दो एग्जाम्पल ऐसे देखे हैं, अगर किसी बच्चे को उससे दोनों पैरों से चलाने की कोशिश नहीं करेंगे तो बच्चा बहुत लेट सीखेगा। समाजीकरण होता है वो किसके जरिए होता है? सुझाव के जरिए होता है, प्रैक्टिस के जरिए होता है और नकल के जरिए होता है। किससे होता है? नकल के जरिए। तो कोशिश करते हैं तो जल्दी सीख जाता है और नकल से सीखता है बच्चा, अपने आप लेट सीखता है। और हो सकता है नकल करने के लिए उसे व्यक्ति ना मिले तो वही मिदनापुर वाली कहानी हो जाएगी, वो पशुओं की तरह ही चलेगा। तो सबसे महत्वपूर्ण रोल होता है समाजीकरण के अंदर, सब सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान परिवार का, फैमिली का होता है। वही, और एक परिवार से ही व्यक्ति की पहचान होती है। हम बोल देते हैं कि तुम्हारे माँ बाप ने कुछ सिखाया नहीं क्या, तो वो क्या होता है, क्या तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हारा समाजीकरण नहीं किया, उससे तात्पर्य ये होता है। और परिवार के अंदर कोई अगर गाली गलौच करते हैं बहुत ज्यादा लोग, तो बच्चे भी गाली गलौच ही करेंगे। अगर परिवार में बहुत प्रेम से बात करते हैं तो बच्चा भी वो प्रेम से बात करना सीखेगा। हमारे जो संस्कार है वो हमारे बच्चों में आते ही आते हैं। तो इसका परिवार का जाने अनजाने में बहुत बड़ा रोल होता है। हम रोल मॉडल होते हैं बच्चों के, तो हमें जो अपना व्यवहार है वो अच्छे तरीके से करना चाहिए। तो परिवार से बढ़कर कोई भी समाजीकरण की महत्वपूर्ण संस्था नहीं है। दूसरा है पड़ोस। परिवार के बाद में दूसरा पड़ोस के संपर्क में बच्चा आता है। पड़ोसी भी कुछ ना कुछ सिखा जाते हैं और हम कई बार उलाहना भी दे देते हैं पड़ोसियों को कि भाई तुम ऐसा क्यों सिखा रहे हो, इससे बच्चे बिगड़ जाएंगे। तो परिवार और पड़ोस महत्वपूर्ण है समाजीकरण के अंदर। फिर उसके बाद में मित्र मंडली होती है, थोड़ा बच्चा बड़ा होता है तो वो ग्रुप बनाने लगता है, उसको बोलते हैं समकक्ष समूह, समान आयु के बच्चे। फिर वो बच्चे होते हैं कि ज्यादातर वक्त है चार पांच साल के बच्चे होंगे तो वो फिर अपनी आयु के साथ खेलना पसंद करते हैं और उससे उनका समाजीकरण है वो होता है, वो एक दूसरे से सीखते हैं। और वर्तमान में एक अघोषित रूप से वन चाइल्ड पॉलिसी अपने देश में चल पड़ी है, एक ही बच्चा रखते हैं, उनको समकक्ष समूह नहीं मिल पाता है। फिर भी स्कूल के अंदर ये चीजें समकक्ष समूह है वो सबसे अधिक प्रभावित करता है। वो कहते हैं ना कि एक आम है वो पूरे के पूरे आम को खराब कर देता है, या किसी ने कहा है कि आप मुझे किसी उसके सहपाठी बता दीजिए, उसके दोस्त बता दीजिए, मैं बता दूंगा कि वो बच्चा कैसे है। तो ये जो साधन थे वो क्या थे? अनौपचारिक साधन थे। समाजीकरण के किस प्रकार के साधन थे? अनौपचारिक साधन थे। विद्यालय है वो क्या है? औपचारिक साधन है। क्या है? फॉर्मल मीडियम है समाजीकरण का। तो ये विद्यालय में भी बाद में बच्चा है तो बहुत कुछ सीखता है। और जनसंचार के साधन है। आजकल आजकल जनसंचार के साधनों का महत्व बढ़ता जा रहा है और बच्चा जब थोड़ा सा समझ पकड़ लेता है, दो तीन महीने का होता है, तो वो मोबाइल देखना शुरू कर देता है। एक साल का बच्चा है वो ऐसे ऐसे जो जो लैंग्वेज बोलता है वो वो सब करता रहता है और वहां से बहुत कुछ सीखता है। और अमेरिका के अंदर अभी मैं एग्जाम देख रहा था, कम अमेरिका के अंदर एक व्यक्ति ने 22 लोगों को मार दिया, 22 लोगों की हत्या कर दी एक व्यक्ति ने। अपनी स्टेनगन लाया और जो भी रेस्टोरेंट था उसके अंदर डन डन करके 22 लोगों को मार दिया। क्यों मार दिया? क्योंकि वहां बहुत पहले से अपने देश में भी ये कंडीशन आने वाली है। हम सुनेंगे कि स्कूल में चार दोस्तों को चाकू मारा, गोलियों से मारा। क्यों मारा? क्योंकि बचपन से ही बच्चे वीडियो गेम देखते हैं और वो फिर आप देखेंगे बच्चों को देखते रहते हो कि वो गोली एक दूसरे को मारते रहते हैं। अब बचपन से वही सीखा है, समाजीकरण ही वही हुआ है, तो फिर आगे जाकर वही करता है। तो ये किसकी देन है? जनसंचार के माध्यमों माध्यमों की देन है। टेलीविजन है, रेडियो है, इंटरनेट है। रेडियो तो अब पुराने जमाने की बात हो गई, कौन देखता है। समाजीकरण के व्यक्तिगत स्वतंत्रता अब आती है कि समाजीकरण की वजह से व्यक्ति का सही व्यक्ति व्यक्तित्व है वो उभर कर नहीं आता है। जो समाज सिखाता है वही सीख जाता है। और एग्जाम्पल के तौर पे भी हम देखते हैं, छोटे बच्चे होते हैं तो वो क्या कहते हैं कि मैं तो अपने बेटे को डॉक्टर बनाऊंगा, मैं अपने बेटे को इंजीनियर बनाऊंगा, और उसी हिसाब से बच्चे की वो परवरिश करना शुरू कर देते हैं। उसी प्रकार से वो बच्चे का समाजीकरण करना शुरू कर देते हैं। तो इससे क्या होता है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता भंग होती है, ऐसा मानना है। लेकिन लेकिन क्या होता है कि वास्तव में समाजीकरण से व्यक्तित्व रुकता नहीं है, व्यक्तित्व का विकास होता है। व्यक्तित्व का विकास होता है, वो बाद में बच्चे पे डिपेंड करता है, उसकी समझ पे डिपेंड करता है, उसको बहुत सारे माध्यम मिलते हैं, वो किसको ग्रहण करता है। जरूरी थोड़ी है कि वीडियो गेम के वो उस स्टैनगन कल्चर को ही सीखेगा, किसी और को भी सीख सकता है। अब क्या होता है कि अब समाजीकरण होता है वो लड़के और लड़कियों का अलग अलग किया जाता है। लड़के का समाजीकरण अलग किया जाता है कि बेटा तू तो लड़की है, तुझे तो सलवार सूट पहनने है, तुझे साड़ी पहननी है, तुझे कान में डालने हैं, नाक में कुछ डालना होगा। लड़का है वो कहीं भी कुछ भी पहन सकता है, रात के नौ बज जाएंगे, लड़का है कहीं भी जा सकता है, लेकिन लड़की को नहीं जाने देंगे कि नहीं बेटा तुझे नहीं जाना है। तो इसको क्या बोलते हैं? लिंग का समाजीकरण का लिंगकरण। क्या बोलते हैं? समाजीकरण का लिंगकरण बोलते हैं। तो कई बार ये सुरक्षा कारणों से और जरूरी भी है आज के टाइम में, क्योंकि जमाना बहुत खराब हो गया है, कानून व्यवस्था बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है, और जब हम दिन प्रतिदिन रेप की घटनाएं पढ़ते हैं तो उनमें से एक कारण होता है कि एकांत। जब भी मौका मिलता है ये भेड़िए रूपी जो इंसान है वो बैठे रहते हैं और फिर वो जरा भी देर नहीं लगाते हैं। तो सुरक्षा कारणों से इस प्रकार से समाजीकरण का लिंगकरण किया जाता है, लेकिन और बहुत सारे कारण है जिन पे मैं अभी चर्चा नहीं करना चाहता। अब समाजीकरण से संबंधित कुछ अवधारणाएं हैं। वयस्क समाजीकरण, समाजीकरण बच्चों से ही होता है। वयस्क यानी जो वयस्क होकर बड़ी उम्र में कुछ सीखना क्या कहलाता है? वयस्क समाजीकरण कहलाता है। विसमाजीकरण क्या है? विसमाजीकरण यानी जो सीखा हुआ है उसको भुलाना, जो सीखा हुआ है उसको भुलाना। पुनर्समाजीकरण, पुनर्समाजीकरण क्या है? पुनर्समाजीकरण है कि दोबारा सीखना, पुनः सीखना। जब कोई अपराध करता है, कोई कत्ल कर देता है किसी व्यक्ति का, यानी उसमें क्रिमिनल बिहेवियर आ गया है, तब क्या होता है? तब होता है कि उसको दोबारा से बुलाया जाता है कि ऐसा नहीं करना, और फिर जेल के अंदर उसका दोबारा से समाजीकरण करवाया जाता है ताकि वो क्राइम की जो अपनी हैबिट है उसको छोड़ सके। नकारात्मक समाजीकरण यानी कुछ गलत सीखना। स्ट्रीट कॉर्नर सोसाइटी है, यानी बच्चे हैं वो नेगेटिव सीख लेते हैं, उपसंस्कृति को सीख लेते हैं। किसको? उपसंस्कृति को, सब कल्चर को सीख लेते हैं, प्रति संस्कृति को सीख लेते हैं। और पूर्वाभासी समाजीकरण या प्रत्याक्षी समाजीकरण यानी क्या है ये? संदर्भ समूह से जुड़ी हुई अवधारणा है, यानी पहले से ही आप अभी टीचर बने नहीं हो और टीचर की तरह सीखना चाहते हो कि मुझे कैसे पढ़ाना होगा, तो ये क्वेश्चन तो आप में चल रही होगा। तो ये क्या है, एक या कोई डॉक्टर की तैयारी कर रहा है तो वो कह रहा है कि मैं भी डॉक्टर की तरह ही व्यवहार करूंगा, मैं भी बच्चे आएंगे तो इस प्रकार से व्यवहार करूंगा, तो वो सब क्या है, पूर्वाभासी समाजीकरण की श्रेणी में आता है। तो ये तो कुछ महत्वपूर्ण थे। अब महत्वपूर्ण कुछ शब्दावली है जिन पे हम चर्चा कर लेते हैं। एक है सांस्कृतिक विकासवाद। एक क्वेश्चन आया कि सर क्लास का टाइमिंग क्या है, मैंने तो ज्वाइन किया। देखो टाइमिंग अभी है, ये मैंने नया चैनल स्टार्ट किया था ताकि एक सिस्टमेटिक ढंग से क्लासें हैं वो हो सके। जैसे आप देख रहे हो sociology classes in hindi के नाम से चैनल है, क्योंकि मेरा पुराना चैनल है मेरे नाम से है, उसमें क्लासें हैं वो सिस्टमेटिक ढंग से नहीं हुई थी। लेकिन अभी भी मैं कंफ्यूज हूँ क्योंकि मैं लाइव क्लास ले रहा हूँ, यहाँ पे चार पांच बच्चे आते हैं और वहाँ लगभग सैकड़ों की संख्या में बच्चे आते हैं, तो हो सकता है मैं ये क्लास है उधर मेन चैनल पे अभी शिफ्ट करूँ। अब पर पूरी की पूरी दोनों चैनल पे ही NCERT class 11 की 10 क्लासें और कक्षा 12 की पूरी क्लासें, और जो जो क्वेश्चन बनेंगे वो क्वेश्चन भी हम करेंगे। टाइमिंग अभी सवा पाँच की है, सवा पाँच होगी। लिंक है वो मैं Telegram चैनल पे डाल देता हूं, या चैनल को आप देख सकते हैं एक नाम से और एक ये चैनल है। धीरे धीरे ये सेट हो जाएगा, एक दो दिन के अंदर मैं इसको टाइमिंग सेट कर लूंगा। आगे सवा पाँच, पाँच पंद्रह पे लाइव क्लास होगी। तो ये प्राकृतिक विकासवाद क्या है? ये कहता है कि जिस प्रकार से अलग अलग प्रजातियों का विकास होता है नेचुरली, उसी प्रकार से संस्कृति का विकास भी नेचुरली होता है। तो इसको क्या कहते हैं? सांस्कृतिक विकासवाद। आगे है इसमें प्राकृतिक चयन महत्वपूर्ण है। क्या है? प्राकृतिक चयन, प्राकृतिक दृष्टिकोण से ये होता है। एक है स्टेट व्यवस्था। स्टेट व्यवस्था है वो मध्य सामंतवादी यूरोप, मध्यकालीन यूरोप की व्यवस्था है, जिसमें तीन श्रेणियां होती है, एक कुलीन वर्ग, एक पुरोहित वर्ग और एक सामान्य वर्ग। ये तीनों स्टेट होते हैं और अपने अपने मुखिया का चयन है वो करते हैं। वृहत श्रृंखला, सॉरी वृहत परंपरा, बड़ी परंपरा, वृहत परंपरा और एक होती है आगे आएगी, आगे है लघु परंपरा, लघु यानी छोटी परंपरा। अब रामायण के अंदर, महाभारत के अंदर या पूरे देश के अंदर जो परंपरा होती है वो किस प्रकार की परंपरा होती है? वो वृहत परंपरा होती है। वो क्या होती है? वृहत परंपरा होती है। एग्जाम्पल के तौर पे अभी दिवाली आने वाली है। दिवाली के दूसरे दिन हम किसकी पूजा करते हैं? किसकी पूजा करते हैं? गोवर्धन।
किसकी पूजा करते हैं? गोवर्धन की पूजा करते हैं। हमारे यहाँ तो क्या होता है, राजस्थान में जिस जहां से मैं हूं वहां पे गोबर का एक पहाड़ सा बनाते हैं, उस पे कुछ जो बाजरा वगैरह होते हैं वो रखते हैं। अब ये क्या है, इसका वर्णन कहाँ मिलता है? इसका वर्णन है वो रामायण में मिलता है। अब इसको क्या होता है कि कुछ लोग कहते हैं कि ये गोवर्धन पर्वत की पूजा है और कुछ लोग कहते हैं कि ये गोवर्धन, गोबर धन यानी पशुधन की पूजा है। तो जब बृहद परंपरा के तत्व निचले स्तर पे आते हैं तो वो अलग अलग हो जाते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? लघु परंपरा कहते हैं। तो बड़ी परंपरा जब छोटे में बदल जाती है, इसके लिखित साक्ष्य मिलते हैं, ये सभी लोग करते हैं, ये इसके लिखित साक्ष्य नहीं मिलते हैं और बहुत छोटे लोग करते हैं, बहुत छोटे लेवल पे होता है, तो इसको बोलते हैं लघु परंपरा। तो इस बृहद परंपरा से आना ये लघु परंपरा है और दोनों का चलता रहता है। इसको बोलते हैं, जब ये आती है तो इसको बोलते हैं स्थानीयकरण। क्या बोलते हैं इसको? स्थानीयकरण, यानी बृहद परंपरा का स्थानीयकरण हो गया है। और जब कोई स्थानीय परंपरा बृहद परंपरा में बदल जाती है तो उसको बोलते हैं सार्वभौमिकरण। क्या बोलते हैं? सार्वभौमिकरण, यानी सभी समाजों में वो फैल गई है। एक है उपसंस्कृति। उपसंस्कृति एक संस्कृति होती है, जैसे कि भारत एक संस्कृति है, भारतीय संस्कृति है, लेकिन भारतीय संस्कृति में गुजराती संस्कृति अलग है, राजस्थानी अलग है, पंजाबी अलग है, हरियाणवी अलग है, बिहार की अलग है, यूपी की अलग है, मध्य प्रदेश की अलग है। तो ये सब क्या है? उपसंस्कृति होती है। एक होती है प्रतिसंस्कृति, जो मुख्य संस्कृति है उसके विपरीत होना प्रतिसंस्कृति कहलाता है। लेकिन एक उपसंस्कृति के, मुख्य संस्कृति के अंतर्गत एक उपसंस्कृति होना, एक उसका पार्ट होना, कुछ तत्व मिलते हैं और कुछ नहीं मिलते हैं, तो उसे कहते हैं उपसंस्कृति। तो ये आज की हमारी क्लास थी। कोई ज़्यादा क्वेश्चन आए नहीं है जिनका आंसर मैं दे चुका हूं। आपके जो भी क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। एक बार ऊपर चलना। पीजीटी के लिए है ये, बिल्कुल है, सभी एग्जाम के लिए बेसिक है। और इसकी पीडीएफ है वो Telegram पे नहीं, Telegram पे नहीं आएगी, लगभग शायद यूपी पीएससी के लिए तो काम में नहीं आए। मैं अभी NCERT की एक बुक लिख रहा हूँ, NCERT को सरल लैंग्वेज में, वो बुक्स आपको जरूर उपलब्ध रहेगी। जब ये क्लासें कंप्लीट हो जाएगी उसके लगभग पंद्रह बीस दिन के अंदर वो बुक्स के रूप में आएगी। उससे पहले मैं वीडियोज़, ये पीडीएफ है वो नहीं मिलेगी आपको, यहीं से तैयार करनी पड़ेगी। लेकिन इसमें इतना कुछ है नहीं कि आप नोट करो। आपको पीडीएफ जो करते हो ना, सारा चीज़ मत नोट किया करो, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो नोट कर लिया करो। क्लास कंटिन्यू रहेगी। आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, आप जो प्रेम और समर्थन दे रहे हैं, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।